नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 23 सितंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य में पहली बार बनेगा सिल्क का शॉल और कोट पैंट। KK Pathak ने स्कूल के जांच के दौरान headmaster को लगाई फटकार। Bihar के 4140 प्रोजेक्ट के लिए नाबार्ड देगा 14,470 करोड़ का ऋण। बेतिया में 25 सितंबर को जॉब कैंप का आयोजन। अमिताभ बच्चन ने किया बिहारी निर्माता की फिल्म का ट्रेलर लॉन्च। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Delhi Police Constable के 7,547 पदों पर निकली भर्ती। Delhi Police के द्वारा कांस्टेबल के 7,547 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है, जिनमें से 5,056 पद पुरुषों के लिए और 2,491 पद महिलाओं के लिए है। ऐसे में जो लोग इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website Delhi police dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 12वीं पास होना अनिवार्य है। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। राज्य में पहली बार बनेगा सिल्क का शॉल और कोट पैंट। Bihar में पहली बार सिल्क का शॉल तैयार किया जाने वाला है। बता दें कि यह काम भागलपुर में शुरू होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शॉल तैयार करने में जिन चीजों का इस्तेमाल किया जाएगा उसमें मलबरी स्पंज, मटका, घिज्जा और खेवा जो कि कोकून से बना धागा शामिल है। मालूम हो कि इनसे बनने वाले सिल्क के शॉल टिकाऊ होते हैं और कम से कम 5 साल तक के लिए जरूर चलते हैं। हालांकि ये शॉल आम शॉल की तुलना में कुछ महंगा होगा। इस बारे में सलमा सिल्क समिति के सचिव मुंतकीम अंसारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि ट्रायल के तौर पर पहले 100 शॉल बनाए जाएंगे। इसके बाद जैसे ही मांग बढ़ेगी तो बड़े पैमाने पर शॉल का उत्पादन शुरू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि शॉल 45 इंच का होगा और उसकी लंबाई पौने तीन मीटर होगी। शॉल प्लेन में बनेगा, लेकिन दोनों आंचल में डिजिटल प्रिंट या ब्लॉक प्रिंट उतारा जाएगा। एक शॉल को तैयार करने में बुनकरों को एक दिन का समय लगेगा, जिस वजह से इसकी शुरुआती कीमत 3500 से अधिक निर्धारित की जाएगी। इस, इसके अलावा इस लग्न में सिल्क के कोट पैंट भी ग्राहकों के लिए उपलब्ध होंगे, जिसकी कीमत कम से कम 3000 रुपए मीटर होगी। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे RamdhariSinghDinkar के बारे में। RamdhariSinghDinkar का जन्म आज ही के दिन 1908 में हुआ था। यह हिंदी के एक प्रमुख लेखक, कवि व निबंधकार थे। वे आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में स्थापित है। राष्ट्रवाद अथवा राष्ट्रीयता को इनके काव्य की मूल भूमि मानते हुए इन्हें युग चरण व काल के चारण की संज्ञा दी गई है। दिनकर स्वतंत्रता पूर्व एक विद्रोही कवि के रूप में स्थापित हुए और स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रकवि के नाम से जाने गए। वे छायावादोत्तर कवियों की पहली पीढ़ी के कवि थे।
एक ओर उनकी कविताओं में ओज, विद्रोह, आक्रोश और क्रांति की पुकार है तो दूसरी ओर कोमल श्रृंगारिक भावनाओं की अभिव्यक्ति है। इन्हीं दो प्रवृत्तियों का चरम उत्कर्ष हमें उनकी कुरुक्षेत्र और उर्वशी नामक कृतियों में मिलता है। उन्हें पद्म विभूषण की उपाधि से भी अलंकृत किया गया। उनकी पुस्तक संस्कृत के चार अध्याय के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा उर्वशी के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश स्वाधीन हुआ और वह बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्राध्यापक व विभागाध्यक्ष नियुक्त होकर muzaffarpur पहुंचे। उन्नीस सौ बावन में जब भारत की प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया और वह दिल्ली आ गए। दिनकर बारह वर्ष तक संसद सदस्य रहे। बाद में उन्हें सन उन्नीस सौ चौसठ से उन्नीस सौ पैंसठ तक भागलपुर विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया। लेकिन अगले ही वर्ष भारत सरकार ने उन्हें उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक अपना हिंदी सलाहकार नियुक्त किया और वह फिर दिल्ली लौट आए। बिहार में बायोफ्यूल्स उत्पादन के लिए मिलेगा इतना अनुदान। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा बिहार बायोफ्यूल्स उत्पादन प्रोत्साहन नीति 2023 के तहत बायोफ्यूल उत्पादन के लिए लगाए जाने वाले संयंत्र एवं मशीनरी लागत का 15 प्रतिशत और अधिकतम 5 करोड़ रुपए अनुदान के रूप में दिए जाते हैं। बता दें कि इस नीति का मुख्य उद्देश्य राज्य में ग्रीनफील्ड न्यू 100 प्रतिशत स्टैंड अलोन इथेनॉल एवं कंप्रेस्ड बायोगैस बायो सीएनजी उत्पादन इकाइयों का सर्वांगीण विकास करना है। मालूम हो कि बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के अंतर्गत जो लाभ मिलते हैं उनमें स्टाम्प शुल्क या पंजीकरण शुल्क, भूमि संपरिवर्तन शुल्क पाँच वर्ष अवधि के लिए, कैप्टिव पावर सहित विद्युत शुल्क पाँच वर्ष अवधि के लिए एसजीएसटी की 100 प्रतिशत प्रतिपूर्ति होती है। इसके अलावा बैंकों से लिए गए कर्ज पर 10 प्रतिशत की ब्याज प्रतिपूर्ति, अधिकतम 20 करोड़ रुपए कर्मचारियों के प्रशिक्षण के लिए प्रति कर्मचारी बीस हजार रुपए का अनुदान और कर्मचारियों के ईएसआई और ईपीएफ योगदान पर पाँच साल के लिए रोजगार लागत सब्सिडी पुरुष कर्मचारी के लिए 50 प्रतिशत और महिला कर्मचारी के लिए 100 प्रतिशत दिए जाते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए W W W dot state dot Bihar dot G O V dot in slash industries या एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छः दो एक चार पर संपर्क किया जा सकता है। पितृपक्ष मेला में अलग अलग भाषाओं में मिलेगी जानकारी। 28 सितंबर से विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर तैयारियों का सिलसिला जोरों शोरों से चल रहा है। बता दें कि इसी कड़ी में तीर्थ यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए गया डीएम डॉक्टर त्यागराजन एसएम के द्वारा आईबीआरएस जिसका नंबर नौ दो छह छह पाँच दो आठ एक छह आठ mobile app P I N D D D A N G A Y A और website W W W dot P I N D D A N G A Y A dot Bihar dot G O V dot in का लोकार्पण किया गया है। बता दें कि इसकी मदद से घर बैठे देश विदेश के कोने कोने के तीर्थयात्री अपनी जरूरत के अनुसार पूरी जानकारी ले सकते हैं। वहीं मेले के दौरान जिला प्रशासन के द्वारा कंट्रोल रूम का नंबर भी जारी किया गया है, जो कि शून्य छह तीन एक दो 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 पाँच शून्य शून्य और शून्य छह तीन एक दो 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 पाँच शून्य एक पाँच शून्य दो पाँच शून्य तीन पाँच शून्य पाँच है। इसके साथ ही इस वर्ष अलग अलग भाषा में रेडियो जिंगल भी तैयार किए गए हैं, जिससे यात्री नौ भाषाओं में जानकारी हासिल कर सकेंगे।
जाने कब नींद से जागेंगे Vikram Lander और Pragyan रोवर। ऐसी खबर चल रही थी कि चंद्रयान तीन का Vikram Lander और Pragyan रोवर बीते दिन यानी कि 22 सितंबर को सूर्य की रोशनी पड़ते ही एक्टिव हो जाएगा, लेकिन अब इस पर अहमदाबाद स्थित इसरो के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के डायरेक्टर नीलेश देसाई के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Vikram Lander और Pragyan रोवर को आज यानी कि तेईस सितंबर को जगाने की कोशिश की जाएगी। फिलहाल वे निष्क्रिय हैं। दरअसल उनका कहना है कि चांद पर सुबह तो हो चुकी है, सूरज की रोशनी भी पूरी तरह से मिल रही है, लेकिन Vikram Lander और Pragyan रोवर को अभी तक उतनी ऊर्जा नहीं मिल पाई है कि वो एक्टिव हो जाए। हालांकि चंद्रयान तीन से मिले इनपुट को वैज्ञानिकों के द्वारा गहनता से जांच की जा रही है। वहीं अगर आज एक बार फिर से Vikram Lander और Pragyan रोवर को एक्टिव करने में सफलता मिल जाती है तो आगे चांद के सतह से जुड़ी और भी जानकारी इसरो को मिल सकती है। KK Pathak ने स्कूल के जांच के दौरान headmaster को लगाई फटकार। Bihar में शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाया जा सके इसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं और साथ ही कई जगह जाकर खुद औचक निरीक्षण भी किया जा रहा। इसी कड़ी में अब बीते दिन KK Pathak jamui पहुंचे, जहां उन्होंने अनियमितता देखे वहां के headmaster से कई तरह के सवाल किए, जिसके बाद headmaster KK Pathak से माफी मांगने लगे और यह कहने लगे कि सर बारिश हो रही थी इस कारण ऐसा हुआ। जिस पर KK Pathak के द्वारा कहा गया कि क्या करिएगा, बारिश में दस दस मर्डर करवा दीजिएगा, फिर कहिएगा कि सर बारिश हो रही थी। इसके बाद उन्होंने जिलाधिकारी अवनीश कुमार सिंह को निर्देश दिया कि जिन भी लोगों ने विद्यालय का निरीक्षण किया है उनका वेतन बंद किया जाए। दरअसल बीते दिन उन्होंने कई विद्यालयों के निरीक्षण किया। इसी कड़ी में जब वो उत्क्रमित मध्य विद्यालय महुलीगढ़ पहुंचे तो वहां एक ही कमरे में तीन तीन कक्षाएं चलाई जा रही थी, जिसको लेकर शिक्षा सचिव भड़क गए। जबकि उस विद्यालय में पूर्व से तीन कक्षाएं मौजूद थी और बाद में उसे अपग्रेड कर तीन कक्षाएं बनाई गई, लेकिन उन कमरों में ताले लगे थे और कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को पुराने भवन के तीन कमरों में पढ़ाया जा रहा था। Bihar की 4140 प्रोजेक्ट के लिए नाबार्ड देगा 14,470 करोड़ का ऋण। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के द्वारा चालू वित्तीय वर्ष में राज्य की 4140 प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए 14,470 करोड़ रुपए का ऋण दिया जाएगा, जिसमें से सिंचाई की 2340 योजनाओं के लिए 2500 करोड़ रुपए, एक हजार एक सौ उनतालीस सड़क निर्माण के लिए 504 करोड़ रुपए, पाँच सौ चौरानवे पुल पुलियों के निर्माण के लिए दो करोड़ एक सौ तिरालीस और सामाजिक सेक्टर की चौदह योजनाओं के लिए 2830 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। बता दें कि नाबार्ड की ओर से यह loan rural infrastructure development fund की ओर से दी जाएगी। मालूम हो कि रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की ओर से दिया जाने वाला लोन बाजार लोन से सस्ता होता है और इसका मुख्य उद्देश्य राज्य सरकारों को ग्रामीण क्षेत्रों में बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर, किसानों के लिए सिंचाई सुविधा और सामाजिक सेक्टर में बुनियादी सुविधाओं को विकसित करने के लिए ऋण उपलब्ध करवाना है।
patna हावड़ा के बीच 532 किलोमीटर की दूरी वंदे भारत एक्सप्रेस से इतने घंटे में होगी पूरी। 24 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से patna हावड़ा वंदे भारत ट्रेन कुल 9 वंदे भारत ट्रेनों के परिचालन का शुभारंभ किया जाएगा। बता दें कि वंदे भारत एक्सप्रेस से patna हावड़ा के बीच 532 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे 30 मिनट में पूरी होगी, यानी कि इस ट्रेन की स्पीड 110 से 130 के स्पीड रहेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह ट्रेन patna और हावड़ा से बुधवार को छोड़कर सप्ताह में छह दिन परिचालित की जाएगी। वहीं अगर हम किराए की बात करें तो चेयर कार के लिए एक हजार एक सौ पचास रुपए, तो वहीं एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए दो हजार दो सौ पचास रुपए खर्च करने होंगे। हालांकि इसमें अभी कैटरिंग सर्विस चार्ज नहीं किया गया है। जो भी व्यक्ति इस ट्रेन से यात्रा करने के इच्छुक हैं वह आज यानी कि शनिवार से अपनी बुकिंग करा सकते हैं। मालूम हो कि उद्घाटन यात्रा में ट्रेन patna से रवाना होकर patna साहिब, बाढ़, मोकामा, lakhisarai junction, jamui, Jasidih, Madhupur, Jamtara, Sitarampur, Asansol junction, Raniganj, Andal junction, Durgapur, Panagarh, Burdwan, Kamarkundu और हावड़ा स्टेशन रुकेगी, जहां उन स्टेशनों पर वहां के स्थानीय सांसद और विधायक के द्वारा ट्रेन का स्वागत किया जाएगा। इन दो छात्रवृत्ति योजनाओं के लिए आवेदन आमंत्रित। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा आईपीआरडी पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि शैक्षणिक वर्ष 2023-24 हेतु मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना और मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। ऐसे में जो भी इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह W W W dot P M S online dot B I H dot N I C dot in एवं मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहीं ऑनलाइन आवेदन करने से संबंधित विस्तृत दिशा निर्देश पीएमएस पोर्टल पर उपलब्ध है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे दरभंगा हाउस के बारे में। दरभंगा राजकाल के दौरान कई महल बनाए गए थे और patna में दरभंगा हाउस उनमें से एक है। गंगा नदी के तट पर स्थित वास्तुकला का एक अद्भुत नमूना वर्ष 1901 में बनाया गया था। ब्रिटिश वास्तुकार चार्ल्स मंट ने इस महल को डिजाइन किया था और वह वही वास्तुकार थे जिन्होंने दरभंगा में आनंदबाग पैलेस को डिजाइन किया था। दरभंगा हाउस की मुख्य विशेषता देवी काली मंदिर है जो दो खंडों के बीच में बनाया गया था। उस समय केवल राज परिवार के लोगों को ही इस मंदिर में प्रवेश की अनुमति थी, लेकिन आज इस मंदिर में हजारों भक्त श्रद्धा से आते हैं। दरभंगा के राजा शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए भी जाने जाते थे। वर्ष 1955 में patna में दरभंगा पैलेस को शाही परिवार द्वारा patna विश्वविद्यालय को दान कर दिया गया था। वर्तमान में यह patna विश्वविद्यालय का एक हिस्सा है जो स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम प्रदान करता है। दरभंगा हाउस हमेशा से पर्यटकों के लिए पसंदीदा जगहों में से एक रहा है।
Bihar में JEE व नीट की फ्री कोचिंग के लिए हुई परीक्षा का आंसर की जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो इंजीनियरिंग और मेडिकल एंट्रेंस की फ्री कोचिंग के लिए हुई लिखित परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इस परीक्षा का प्रोविजनल आंसर की जारी कर दिया गया है। ऐसे में इसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थी H T T P S colon slash slash coaching dot Bihar board online dot com slash index पर जाकर आंसर की चेक कर सकते हैं। और किसी सवाल के जवाब पर आपत्ति होती है तो 23 सितंबर से यानी कि आज से 4 अक्टूबर तक उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा के तहत जिन भी विद्यार्थियों का चयन किया जाता है उन्हें फ्री पढ़ाई के साथ साथ हॉस्टल फैसिलिटी और फ्री न्यूट्रिशन दिया जाएगा। उपयोगिता प्रमाण पत्र जमा नहीं किए जाने के मामले में इस दिन होगी सुनवाई। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के द्वारा उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने के मामले पर दो सप्ताह बाद patna हाईकोर्ट में सुनवाई की जाने वाली है। बता दें कि पूर्व की सुनवाई में कोर्ट के द्वारा अकाउंटेंट जनरल और राज्य सरकार को जवाब देने का निर्देश दिया गया था और कोर्ट ने जानना चाहा था कि उन्होंने अपनी शक्तियों का प्रयोग क्यों नहीं किया। वहीं कोर्ट को याचिकाकर्ता के अधिवक्ता दीनू कुमार के द्वारा बताया गया था कि ये राशि तिहत्तर हजार करोड़ का है जिसका उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं दायर किया गया है। जिसके बाद राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया था कि इस संबंध में अकाउंटेंट जनरल और राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के सचिवों के बीच माह में एक बार फिर इस मुद्दे पर बैठक किए जाने की संभावना है। उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ का ऐलान, ये करेंगे बिहार का कायाकल्प। बीते दिन बिहार सरकार के उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ बेतिया के Kumar Bagh pre fabricated plug and play building का उद्घाटन करने पहुंचे, जहां उन्होंने बिहार के युवाओं की जमकर तारीफ करते हुए कहा कि बिहारियों ने पंजाब, महाराष्ट्र आदि राज्यों का कायाकल्प किया है। इसको ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार के द्वारा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए लगातार काम कर रही है। उन्होंने कहा कि बिहार औद्योगिक क्षेत्र में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के नेतृत्व में प्रगति के पथ पर अग्रसर है। कोरोना में दूसरे राज्यों से लौटे बिहार के युवा के हुनर का उपयोग करने के लिए राज्य सरकार उद्योग को बढ़ावा दे रही है। जब युवाओं को रोजगार मिलेगा तभी प्रदेश आगे बढ़ेगा और राज्य विकसित होगा। उन्होंने कहा कि बिहार को स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाने की दिशा में काम हो रहा है। युवाओं को सस्ते दर पर लोन दिया जा रहा, जमीन उपलब्ध कराया जा रहा। उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि एक दो महीने में इस शेड में एक इंच भी जमीन खाली नहीं मिलेगी। बेतिया में 25 सितंबर को जॉब कैंप का आयोजन। अगर आप बेरोजगार हैं और नौकरी की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। दरअसल 25 सितंबर को बेतिया के जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र के प्रांगण में श्रम संसाधन विभाग जिला नियोजनालय के तत्वावधान में सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक जॉब कैंप का आयोजन किया जा रहा है। ऐसे में वे लोग जो इस जॉब कैंप में भाग लेना चाहते हैं वह अपना आवेदन और बायोडाटा जमा कर सकते हैं। लेकिन मालूम हो कि इस जॉब कैंप में भाग लेने वाले इच्छुक व्यक्ति को एनसीएस पोर्टल पर निबंधन कराना अनिवार्य है, जो वो एनसीएस की website H T T P S colon slash slash W W W dot N C S dot G O V dot in slash पर जाकर करा सकते हैं।
इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी अंकित राज के द्वारा बताया गया है कि अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए जिला नियोजनालय में दूरभाष संख्या शून्य छह दो पाँच चार दो नौ पाँच सात तीन सात पर हेल्प सेंटर बनाया गया है, जिस पर संपर्क कर जानकारी हासिल की जा सकती है। Bihar के कई जिलों में बारिश के आसार। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में अगले 48 घंटे तक बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश में ठनका गिरने की भी संभावना जताई गई है। बता दें कि इस दौरान एक तरफ जहां ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। विभाग की माने तो चौबीस सितंबर तक प्रदेश में बारिश की संभावना जताई गई है। तेईस अगस्त को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि पश्चिम चंपारण, madhubani, supaul, अररिया, kishanganj, दरभंगा एवं muzaffarpur में एक या दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं पूर्वी चंपारण, sheohar, sitamarhi एवं गोपालगंज जिलों के एक या दो स्थानों में अति भारी बारिश की संभावना है। इन इलाकों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं चौबीस सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि पूर्वी चंपारण, sheohar एवं sitamarhi में एक या दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। शिक्षक बहाली फेज दो में सबसे अधिक इस विषय की है वैकेंसी। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षक बहाली फेज दो को लेकर जिलेवार पदों की सूची जारी कर दी गई है। वहीं अब यह जानकारी सामने आ गई है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के फेज दो में किस विषय के सबसे अधिक पद पर बहाली होगी। बता दें कि कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के रिक्त कुल सैंतीस हजार सात सौ दस पदों में करीब पंद्रह फीसदी पद केवल अंग्रेजी विषय के हैं। वहीं कक्षा नौ से दसवीं तक के कुलों में कुल अठारह हजार आठ सौ अस्सी रिक्त पदों में छत्तीस फीसदी से अधिक पद केवल अंग्रेजी और हिंदी के हैं। इसके अलावा कक्षा ग्यारह से बारहवीं में कुल अठारह हजार आठ सौ तीस रिक्त पदों में से चौवन फीसदी पद केवल अंग्रेजी, रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र और एनआरबी के हैं। ऐसे में जहां तक जिलों का सवाल है, माध्यमिक की कुल रिक्तियों का बयालीस फीसदी से अधिक पद केवल patna, पश्चिमी चंपारण, saran, दरभंगा, katihar और madhubani में है। वहीं उच्च माध्यमिक की कुल रिक्तियों में इकतीस फीसदी से अधिक पद केवल चार जिलों patna, पश्चिमी चंपारण, saran और madhubani में है। सबसे अधिक पद पश्चिमी चंपारण, patna, भोजपुर और दरभंगा जिले में है। अमिताभ बच्चन ने किया Bihari निर्माता की फिल्म का ट्रेलर लॉन्च। बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन के द्वारा अपने फेसबुक पेज और ट्विटर अकाउंट पर Bihar के बेगूसराय जिले के संजीव कुमार द्वारा निर्देशित फिल्म प्यार है तो है का ट्रेलर लॉन्च किया गया। बता दें कि इस फिल्म के लेखक मुकुल शर्मा के द्वारा फिल्म को लेकर दी गई जानकारी के अनुसार इस फिल्म में एक ऐसी प्रेम कहानी है जो आज के दौर में युवाओं के बीच रिश्ते की जटिलताओं को दिखाती है। वहीं इस फिल्म में प्रसिद्ध गायक हरिहरन के पुत्र करण अपनी स्क्रीन एंट्री कर रहे हैं। इसके साथ ही फिल्म की नायिका पानी कश्यप है, जो इसके पहले गुजराती फिल्मों में काम कर चुकी है। वहीं इस फिल्म का टाइटल ट्रैक प्यार है तो है भी लॉन्च कर दिया गया है, जिसे अरमान मलिक और पलक मुच्छल के द्वारा गाया गया है।
एप्पल बना भारत में नंबर वन। एप्पल ने जून तिमाही में भारत से शिपमेंट के मामले में साउथ कोरिया और चीन को पीछे छोड़ते हुए नंबर वन कंपनी बन गया है। बता दें कि जून तिमाही में देश के कुल 12 मिलियन शिपमेंट में से उनचास फीसदी की शिपिंग केवल एप्पल ने की है। आंकड़ों से मिली जानकारी के अनुसार यह बात निकलकर सामने आई है कि भारत ने इस साल मार्च तिमाही में लगभग तेरह मिलियन स्मार्टफोन का निर्यात किया है, जो दो हज़ार तेईस की दूसरी तिमाही में गिरकर बारह मिलियन हो गया है। वहीं भारत में निर्यात करने वाले सैमसंग और दूसरे ब्रांड के निर्यात में भारी गिरावट देखी गई है, जिसका जिम्मेदार उद्योग के अधिकारियों के द्वारा ग्लोबल डिमांड में गिरावट को ठहराया गया है। एक्सपोर्ट वॉल्यूम में सैमसंग की हिस्सेदारी वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस की पहली तिमाही में पचास फीसदी से गिरकर दूसरी तिमाही में पैंतालीस फीसदी हो गई है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। बाल विवाह निरोधक विधेयक शारदा कानून उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ। भारत पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ पैंसठ में युद्ध विराम का आदेश हुआ। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने दो हज़ार नौ में भारतीय उपग्रह ओशन सैट दो समेत सात उपग्रह कक्षा में स्थापित किए। स्वतंत्रता सेनानी तथा समाज सुधारक यूसुफ मेहर अली का जन्म उन्नीस सौ तीन में हुआ। हिंदी जगत सुप्रसिद्ध कवि RamdhariSinghDinkar का जन्म उन्नीस सौ आठ में आज ही के दिन हुआ था। विज्ञान में डॉक्टरेट की उपाधि हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला रसायन शास्त्री असीमा चटर्जी का जन्म उन्नीस सौ सत्रह में हुआ। हिंदी और पंजाबी फिल्म अभिनेता प्रेम चोपड़ा का जन्म उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में महती भूमिका निभाने वाले स्वतंत्रता सेनानी राव तुलाराम का निधन अठारह सौ तिरसठ में हुआ। आधुनिक आयुर्वेद जगत के प्रख्यात पंडित और चिकित्सा शास्त्री सत्यनारायण शास्त्री का निधन उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। वेलकम में आज हम बात करेंगे उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि Times of India news report में दावा किया गया है कि उत्तर रेलवे के लखनऊ डिवीजन ने तीन वर्षों में एक सौ अड़सठ कृतंकों को पकड़ने के लिए उनहत्तर दशमलव पांच लाख रुपए खर्च किए हैं, जो प्रति कृतंक इकतालीस हजार रुपए हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह लेख भ्रामक है, जो लागत आई है वह प्रकृति में निवारक है। लखनऊ मंडल में अनुरक्षित सभी कोचों में कॉकरोच, कृतंक, खटमल, मच्छर आदि के कीट नियंत्रण के लिए लागत थी। लागत प्रतिवर्ष औसतन पच्चीस हजार कोचों में कीट नियंत्रण के लिए थी, यानी लगभग चौरानवे रुपए प्रति कोच प्रति वर्ष या आठ रुपए प्रति कोच प्रति माह से कम।
भारत ने पहले वनडे मैच में ऑस्ट्रेलिया को पाँच विकेट से हराया। भारत ने तीन मैचों की श्रृंखला के पहले एक दिवसीय में बीते दिन मोहाली के आईएस बिंद्रा स्टेडियम में खेले गए मैच में ऑस्ट्रेलिया को पाँच विकेट से हरा दिया। ऑस्ट्रेलिया को दो सौ छिहत्तर रन पर रोकने के बाद भारत ने 48.4 ओवर में पाँच विकेट पर दो रन बनाकर मैच अपने नाम किया। भारत के लिए शुभमन गिल ने चौहत्तर, ऋतुराज गायकवाड़ ने इकहत्तर, कप्तान लोकेश राहुल ने नाबाद अंठावन और सूर्य कुमार यादव ने 50 रन का योगदान दिया। ऑस्ट्रेलिया के लिए एडम जंपा ने 10 ओवर में सत्तावन रन देकर दो विकेट लिए। इससे पहले टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी ऑस्ट्रेलियाई टीम ने भारत के सामने जीत के लिए दो सौ सतहत्तर रनों का लक्ष्य रखा था। इससे पहले भारत के कप्तान केएल राहुल ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था। वहीं बता दें कि बीते दिन खेले गए मैच में जीत हासिल कर भारत ने सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है।
व्हाट्सएप ला रहा है ये शानदार अपडेट। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के मुताबिक कंपनी एक नए वीडियो अवतार फीचर पर काम कर रही है, जो अभी कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। वीडियो अवतार फीचर की मदद से आपका वीडियो कॉलिंग एक्सपीरियंस ऐप पर एकदम बदलने वाला है। दरअसल इस फीचर के तहत आप वीडियो कॉल के दौरान अवतार को अपने चेहरे के बदले सामने रख सकते हैं। डिजिटल अवतार आपके फेशियल एक्सप्रेशन और भावों की नकल करेगा और इसे सामने वाले यूजर को दिखाएगा। इससे वीडियो कॉल का एक्सपीरियंस बदलेगा और सामने वाले यूजर को ऐसा लगेगा जैसा आप ही उनसे बात कर रहे हैं। ये फीचर तब ज्यादा काम आएगा जब आप सही तरह से ड्रेस नहीं हो और वीडियो कॉल में अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते। फिलहाल ये अपडेट व्हाट्सएप बीटा के दो दशमलव दो तीन दशमलव एक नौ दशमलव एक चार वर्जन में देखा गया है। वीडियो अवतार फीचर भी व्हाट्सएप के अन्य फीचर्स की तरह एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होंगे और आप केवल कॉल के दौरान कभी भी इसे स्विच हो सकते हैं। बीते दिन गिरावट के दायरे में बंद हुआ शेयर बाजार। बीते दिन शेयर बाजार का कारोबार लाल दायरे में ही बंद हुआ। बता दें कि बीते दिन सेंसेक्स दो सौ इक्कीस दशमलव शून्य नौ अंक या शून्य दशमलव तीन तीन फीसदी गिरावट के साथ छियासठ हजार नौ के लेवल पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का निफ्टी अड़सठ दशमलव एक शून्य अंक या शून्य दशमलव तीन चार फीसदी की गिरावट के साथ उन्नीस हजार छह सौ चौहत्तर पर बंद हुआ। मालूम हो कि सेंसेक्स के तीस शेयरों में से केवल तेरह शेयरों में बीते दिन तेजी के साथ कारोबार बंद हुआ और सत्रह शेयरों में गिरावट के साथ ट्रेंडिंग क्लोज हुई है। सबसे ज्यादा विप्रो का शेयर दो दशमलव तीन दो फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ। एचडीएफसी बैंक बीते दिन भी गिरावट के साथ बंद हुआ और एक दशमलव पाँच सात फीसदी की कमजोरी के साथ क्लोज हुआ है। अल्ट्राटेक सीमेंट एक दशमलव पाँच शून्य फीसदी, पावर ग्रिड एक दशमलव तीन चार फीसदी फिसल कर क्लोज हुआ। सन फार्मा एक दशमलव दो छह फीसदी और आईसीआईसीआई बैंक शून्य दशमलव नौ चार फीसदी की गिरावट के साथ बंद हो पाया है। राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar के छोटे बेटे केदारनाथ सिंह का निधन। बीते दिन राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar के छोटे बेटे केदारनाथ सिंह के दिल्ली एम्स में इलाज के दौरान पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। बता दें कि वह काफी लंबे समय से बीमार चल रहे थे। वहीं उनके निधन से साहित्य जगत में शोक की लहर है। सभी उनके लिए श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। मालूम हो कि आज यानी कि तेईस सितंबर को Ramdhari Singh Dinkar की जयंती मनाई जानी थी, लेकिन उससे एक दिन पहले उनके छोटे बेटे ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। बता दें केदारनाथ सिंह को पेट से संबंधी कोई बीमारी थी और वे पिछले ढाई तीन माह से अस्पताल में भर्ती थे। मालूम हो कि केदारनाथ सिंह के द्वारा कविता संस्मरण और अन्य विधाओं में लेखन किया गया है। आंका सूरज, बांका सूरज, थोड़ा थोड़ा पुण्य थोड़ा थोड़ा पाप, सिमरिया सतवन और आंख में नाचते दिन की रचना की। उनकी कृतियां भी साहित्य जगत में काफी चर्चित हुई है।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने खादी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? Option A Prasar Bharati, option B Doordarshan, option C Akashvani, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए प्रसार भारती। अगला सवाल, हाल ही में रक्षा और विज्ञान पर भारत और मलेशिया के बीच दसवीं बैठक कहां आयोजित हुई है? Option A Maharashtra, option B New Delhi, option C Bangalore, option D Lucknow. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। अगला सवाल, स्वतंत्र भारत का पहला छात्र आंदोलन कहाँ हुआ? Option A Delhi, option B Patna, option C Allahabad, option D Aligarh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी patna. अगला सवाल, बिहार के किस नदी बांध के लिए पहली बार श्रमदान का प्रयोग हुआ तथा भारत सेवक समाज का गठन किया गया? ऑप्शन ए सोन बांध, ऑप्शन बी कोसी बांध, ऑप्शन सी गंडक बांध, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कोसी बांध। अगला सवाल, बिहार के मिथिला की संगीत परंपरा का प्रामाणिक इतिहास के मुख्य स्रोत निम्न में से क्या है? Option A Raj Tarangini, option B Raga Tarangini, option C Sangeet Natika, option D Maan Kautuhal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राग तरंगिनी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजू, गुलशन राज, रानी कुमारी, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, नीतीश कुमार, कुश कुमार यादव, मोहम्मद जुबेर आलम, मोहम्मद फहीम, नरेश राम, प्रहलाद कुमार, रविशंकर, आर के सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, अतीक खान, कौशिक कुमार, राम नरेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके बिहार के पसंदीदा लेखक या कवि कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।